हमारे चैनल में आपका पुना स्वागत है आज हम भारत के सबसे प्रमुक बिजनेस टाइकून में से एक अनिल अमबानी के उत्थान और पतन के माध्यम से एक मनुरम यात्रा पर निकल पड़े हैं हम से जुड़े क्योंकि हम उनकी उनलेक निय सफलता, कथिन चुनोतियों और उनकी यात्रा से सीखी जाने वाले सबग का पता लगाएंगे आईए गोता लगाएं भारती या बिजनेस मैगनेग धीरुभाय अमबानी के छोटे बेटे अनिल अमबानी 1990 के दशक के अंत और 2000 के दशक की शुरुआत में प्रमुपता से उभरे उन्होंने अपने पिता द्वारा स्थाफित रिलायंस समूग को दूरसंचार, बिजली, बुनियाधी धाचे और मनोरंजन जैसे विविभुद्योगों में विस्तारिक करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई अने लंबानी की शुरुआती सफलताएं उन्होंने भारत की सबसे बड़ी दूरसंचार कमपनियों में से एक रिलायंस कम्यूनिकेशन का नित्रित्व किया और इसे उद्व्योग में एक प्रमुप खिलाडी के रूप में स्थाफिक करने में महत्वपूर्ण भूमिका न भी थी विभिन उद्योगों में उनके महत्वा कांक्षी प्रवेश और हाई प्रोफाइल अधिग्रहनों की एक श्रिंखला के कारण उन पर काफी कर्ज का बोज पढ़ गया आर्थिक मंदी नियामक परिवर्तन और दूरसंचार क्षेत्र में तीव प्रतिसपर्धा ने उ सफलताओं का सामना करना पड़ा थिती को बदलने के उनके प्रयासों के बावजूद उनके व्यवसायों को दुर्गं चुनोतियों का सामना करना पड़ा जिसे अंततह उनकी व्यक्तिगत संपत्ती और प्रभाव में उन लेकनिय गिरावटाई अनलंबानी का उत्थान और पतन बहमूलिय सबक देते हैं ये लगातार बदलते व्यावसायक परिद्रश्य में विवेक कूल वित्तिय प्रबंधन रंगनीतिक विविधी करन और अनुकुलन शीता के मेहत्व को रेखांकित करता है यह एक अनुसमारक के रूप में कार्य करता है कि सबसे सफल उद्यम भी प्रतिकूं परिस्थितियों का सामना कर सकते हैं और दीर्ट कालिक सफलता के लिए इन अनुभवों से सीखना आवर्श्यक है अने लंबानी के उध्थान और पतन पर आपके क्या विचार है नीचे टिपपनियों में अपनी राय और अंतर द्रिश्टी साजा करें यद हमारे साथ जुडने के लिए धन्यवाद क्योंकि हमने अने लंबानी की आकर्शक यात्रा का पता लगाया एक ऐसा व्यक्ति जिसने असाधारन सफलता और कठिन चुनौतियों दोनों का अनुभव किया याद रखें सफलता की हमेशा गारंटी नहीं होती है लेकिन सफलता स के सीखी गए सबक हमारे भविश्य की प्रयासों को आकार दे सकते हैं अगली बार तक वे अफसाय की दुनिया की खोच और सीखते रहें